देवास में कॉंग्रेस द्वारा नीट परिक्षा में गरबड़ी को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया जिसमें NSUI के जिलाध्यक्ष के मौजूद न होने पर बवाल हो गया इस बीच NSUI के जिलाध्यक्ष को अपने पच से इस्तिफा भी देना पड़ सकता है देवास में कॉंग्रेस के नीट आंदोलन में आपसी खीषतान देखने को मिल रही है NSUI को लेकर शहर कॉंग्रेस अध्यक्ष मनोज राजानी बोले कि आंदोलन नहीं कर सकते तो चूडियां पहन कर घर बैठ जाएं आपको बता दे कि मीट आंदोलन के समय NSUI के जिलाध्यक श्रीकान चोहान मौजूद नहीं थे जिस पर उन्होंने टिपड़ी की थे और अब उनका कहना ये भी है कि उन्हें जल से जल्द पड़ से हटाया जा सकता है NSUI Youth Congress के जो हमारे नोजवान साथी हैं उनसे मैं अपेक्षा करता हूँ कि आग का गोला बनकर सरकार के खिलाफ़त करना चाहिए अगर ऐसे स्टूडेंट्स का भविश्य अंदकार में होता है Youth Congress और NSUI का ये परम करतव्य है कि हम इस देश के बविश्य के साथ खिलवान नहोने दें इस्टूडेंट विंग के साथ जो गलत हो रहा है पूरी देश खुली आँखों से देख रहा है हमारी संसां को चाहिए कि जबर जस्तान दोलन इस मुद्धे पर देश में होना चाहि कर दें तो चमतकारिक परिणाम सामने आएंगे वहीं इस मामले में अब सज्जन सिंग वर्मा का बयान भी सामने आया है उन्होंने भाजपसरकार को जम करारे हां तो लिया है वो कह रहे हैं कि युवाओं के भविश्य का सवाल है इसलिए हम उनके साथ खड़े हैं और जिला करना पड़ेगा यह भी कहता हूं कि प्रदेश की सरकारों ने स्टुडेंट पॉलिटिक्स को खतम किया लेकिन जिसमें जिन्दा दिली होती है वो स्टुडेंट अपनी राजनितिक समझ जीए उनको कभी खतम नहीं हम तो अवान कर रहे हैं जिसको आना हो इस मंज प बहार हैं हाला कि वो सवालों को टालते हुए भी नजारा रहे थे आज कुछ पारिवारी कारणों से बाहर गयो राजस्तान गयो है इसके कारण आज उनको सीख दी गई है कि एनेस वायवारा लगातार चात्रों के जो जो भी चात्रों के गोटाले होते हैं जैसा भी नीट और इनका गोटाला हुआ उसमें एने स्विया को आगे बढ़कर हिस्ता लेना चाहिए आप देख रहे हैं डखल न्यूज